एक ऐसी वेबसाइट जिस पर आप लोग राइटिंग का आसान काम करके हर वर्ड के बदले एक डॉलर तक अर्न कर सकते हैं, वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट और बिना किसी स्किल के। तो अगर आप ये काम करना चाहते हैं तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ एक ऐसी वेबसाइट शेयर करने जा रहा हूँ जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। ऐसी वेबसाइट जिस पर आप लोग राइटिंग का काम करके हर वर्ड के बदले एक डॉलर अर्न कर सकते हैं। मतलब अगर 500 वर्ड्स का आर्टिकल आप लिखते हैं तो आप उसके बदले 500 डॉलर अर्न कर सकते हैं। ऐसी ज़बरदस्त वेबसाइट है जिस पे अगर आप ये सिंपल सा काम सीख कर उस पे रेगुलर वर्किंग करते हैं तो आप इंशाल्लाह इस वेबसाइट से 100% अर्निंग करेंगे। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ये कौन सी वेबसाइट है, आपने आर्टिकल कैसे लिखना है और सबमिट कैसे करवाना है, तो ये सारी बातें जानने के लिए आपने इस वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक लाजमी देख लेना है, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को ए टू जी सारा प्रोसीजर समझाने और सिखाने जा रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग मेरे इस चैनल पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। दिए गए बेल आइकन पर आपने लाजमी क्लिक कर देना है ताकि इस तरह की और भी वीडियोस आप लोगों तक जल्द अज जल्द पहुंचती रहें।
मेरे पास एक प्लेटफॉर्म ओपन है। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको टॉपिक्स दिखा दूँ जिन टॉपिक पे आप article writing कर सकते हैं। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं जी, child welfare, foster care and adoption है, क्लाइमेट चेंज है, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग है, हेल्थ है, ठीक है, गन वायलेंस है, उसके बाद जस्टिस है, आउट ऑफ स्कूल टाइम, ठीक है, ये चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रेस एंड जेंडर है, होमलेसनेस, मुख्तलिफ यहाँ पे जो है नीड्स अवेलेबल हैं जिन पे आप लोग article writing कर सकते हैं। यहाँ से आप लोगों ने एक नीश सबसे पहले सिलेक्ट कर लेनी है जो भी आपके इंटरेस्ट की है, ठीक है। इसके बाद अगर आप लोग थोड़ा यहाँ पे गौर करें, यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है what we pay, we generally pay about one dollar per word, one dollar per word, सिर्फ एक वर्ड का आपको एक डॉलर मिलेगा, एक डॉलर, ठीक है। ये एक रुपए की बात नहीं हो रही, यहाँ पे एक डॉलर की बात हो रही है। और यहाँ पे देखें अगर आप 800 से 1200 वर्ड्स का आर्टिकल लिखते हैं तो आपको 500 डॉलर उसके लिए मिलेंगे, ठीक है, 500 डॉलर, 800 से 1200 वर्ड्स का आर्टिकल अगर आप लिखते हैं तो उसका 500 डॉलर है। इसके अलावा यहाँ पे आपने ज़रा गौर करना है, यहाँ पे देखें जी, कहता है अगर standard day rate of 350 dollar for still photos, अगर आप उसमें फोटोज वगैरह भी ऐड कर देते हो उससे रिलेटेड तो 350 जो है 350 डॉलर आपको एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। उसके बाद अगर आप उसमें वीडियो स्टोरीज वगैरह भी डाल देते हैं तो आपको 1400 डॉलर तक एक आर्टिकल का मिल सकता है। ये कोई बातें नहीं है, ये हर चीज़ मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, तो आपने वीडियो को ज़रा गौर से देखना है। ठीक हो गया जी, यहाँ से आप लोगों ने रेट देख लिए, एक वर्ड का आपको एक डॉलर मिल रहा है, ठीक है, और 800 से 1200 वर्ड्स का आर्टिकल अगर आप लिखते हैं तो 500 डॉलर्स आप लोग यहाँ से इजीली अर्न कर सकते हैं। टॉपिक आपको दिखा दिए मैंने, ये प्लेटफॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं, इस प्लेटफॉर्म का नाम है जी Youth Today और इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आपने इसको ओपन करना है, ठीक है। अब सबसे पहले तो काम शुरू करने से पहले मैं आपको हमेशा की तरह ये चेक करवा दूं कि ये वाकई रियल भी है या नहीं है। स्कैम एडवाइजर में आके मैंने इसको पेस्ट किया है, अभी हम देख लेते हैं। ये देखें जी यहाँ पे ट्रस्ट रेटिंग इज हाई, इसका हम ट्रस्ट स्कोर भी देख लेते हैं जी कितना है। यहाँ पे देखें जी हंड्रेड बाय हंड्रेड ट्रस्ट स्कोर आ रहा है, इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट रियल प्लेटफॉर्म है, आप इस पे आंखें बंद करके काम कर सकते हैं। अब आपने प्लेटफॉर्म भी देख लिया, यहाँ से आपको श्योरिटी भी हो गई कि ये हंड्रेड परसेंट रियल प्लेटफॉर्म है। अब अगली बात आती है कि आपने वर्किंग स्टार्ट कैसे करनी है, आर्टिकल लिखना कैसे है। उसके लिए आपने क्या करना है, चैट जीपीटी के थ्रू आर्टिकल लिखवाना है, ठीक है। और आपको प्योर हंड्रेड परसेंट प्योर आर्टिकल बना के दिखाऊंगा मैं अभी। तो यहाँ पे ये मैसेज बॉक्स आपको नजर आ रहा होगा, आपने इस बॉक्स के अंदर चैट जीपीटी को कमांड देनी है जिस टॉपिक पे आपने इस आर्टिकल लिखवाना है। भी टॉपिक मैंने आपको वेबसाइट पे दिखाए हैं, जो जो नीच मैंने वहाँ पे दिखाई है, आपने वहां से कोई टॉपिक सेलेक्ट करना है पहले। जब आपने टॉपिक डिसाइड कर लिया तो यहाँ पे आके आपने इसको कमांड देनी है कि मुझे इस टॉपिक पे जो है आर्टिकल चाहिए। अ, मैंने हेल्थ का टॉपिक लिया तो यहाँ पे आपने सबसे पहले क्या लिखना है, राइट एन आर्टिकल अबाउट, उसके बाद आपका आगे टॉपिक आ जाएगा। यहाँ पे मैंने इसको कमांड दिया write an article about five best exercises to enforce your legs and knees. ये हेल्थ रिलेटेड एक टॉपिक है, एंटर कर देता हूँ। यहाँ पे ये देखें चैट ने मुझे जो है आर्टिकल लिख के देना स्टार्ट कर दिया है। आपने जितने वर्ड्स का लिख, लिखना लिखवाना है साथ आपने मेंशन कर देना है, ये मैंने मेंशन नहीं किया, जस्ट आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप अग-, अगर इसको रोकना चाहें तो इस बटन से आप इसको रोक भी सकते हैं। अब यहाँ पे देखें चैट जीपीटी ने हमें बड़ा जबरदस्त सा एक आर्टिकल लिख के दे दिया है। अब आपने क्या करना है, यहाँ से इसको एज इट इज कॉपी करके क्लाइंट को नहीं दे देना, वहां पे वेबसाइट पे आपने अपलोड नहीं कर देना, बल्कि आपको यहाँ पे एक मैं ट्रिक बताने जा रहा हूँ। आपने क्या करना है, इस सारे आर्टिकल को यहाँ से करना है कॉपी। ये देखिए मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। मैं सारा अगर नहीं भी करता तो मैं यहाँ तक कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने कॉपी किया। उसके बाद एक टूल है स्पिन बॉट, ये पहले भी मैं आपको बताता रहता हूँ। ये फ्री प्लेजरिज्म चेकर है, फ्री ग्रामर चेकर है, ठीक है, फ्री समराइजर है, फ्री टेक्स्ट स्पिनर है। ये चार ऑप्शन इसके साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आके इस तरह का इसका इंटरफेस है, इसका लिंक भी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आके आपने अपने आर्टिकल को पेस्ट करना है। ये देखें पेस्ट हो गया, ये इसने बता दिया तीन हजार एक सौ नब्बे वर्ड्स हैं हमारे इस आर्टिकल में, और हमें कितना चाहिए मैक्सिमम आठ सौ से बारह सौ वर्ड्स, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप दस हजार वर्ड्स तक फ्री ऑफ कॉस्ट इसको जो है रीराइट करवा सकते हो। तो आपने थोड़ा नीचे जाना है, यहाँ पे एक बटन है बेसिक स्पिन, आपने इस पे क्लिक करना है। ये सेकंड्स के अंदर आपको ये रीराइट करके दे देगा आर्टिकल जी, इसमें जो प्लेजरिज्म वगैरह होगी, जो गलतियां वगैरह होंगी वो सारी निकाल के दे देगा। यहाँ पे देखें जी, अब आपने क्या करना है, अब आपने यहाँ से इस आर्टिकल को करना है कॉपी। इस आर्टिकल को कॉपी यहाँ से, ये देखें बटन बना हुआ है नीचे, यहाँ से आपने इसको करना है कॉपी। आप इसको कॉपी करके आप गूगल की एक सर्विस है Google Docs, Google Docs open कर सकते हैं या आप एस वर्ड जो है उसको ओपन कर लें, ठीक है। मैं यहाँ से एम एस वर्ड ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आके उस आर्टिकल को कर देता हूँ पेस्ट। ये देखिए मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे आपने थोड़ा सा जो है काम करना है, जो टाइटल है इसको मैं थोड़ा बोल्ड कर देता हूँ। ये देखिए मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से फॉन्ट वगैरह इसके आप चेंज कर सकते हैं जो भी रखना चाहते हैं, ठीक है। इसका साइज मैं थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा देता हूँ ताकि ये थोड़ा जो है खूबसूरत लगे, तो इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ। ये देखें ये बोल्ड हो गया जी। उसके बाद बाकी अगर इसमें कोई हेडिंग वगैरह है वो आपने बोल्ड कर देनी है, ठीक है। ये देखें जैसे कि ये इसने जो पांच टॉपिक्स हैं इनको आपने बोल्ड कर देना है सबको। ये थोड़ी सी आपने इसमें चेंजिंग करनी है। ये देखें ये बोल्ड हो गया जी। ये जितने भी हैं इसी तरह आपने जो मेन हेडिंग्स हैं ये बोल्ड कर देनी, ये बोल्ड हो गई हैं यहाँ से, ये बोल्ड कर दिया मैंने। उसके बाद ये वाली हेडिंग थी इसकी, ठीक है, इसको भी मैं एज इट इज ऐसे ही बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है, ये बोल्ड हो गया। उसके बाद ये हेडिंग है मेरे पास, यानी अगली जो आ, उसने लिख के दिया है, ठीक है, ये हेडिंग है मेरे पास एक, ये इसको भी मैं बोल्ड कर देता हूँ सारी। अगर आपके पास कोई हेडिंग्स वगैरह है तो उसको आपने बोल्ड कर देना है ताकि ये एक अच्छा सा आर्टिकल बन जाए। ये देखिए जी आर्टिकल, अब एक ये जबरदस्त सा आर्टिकल मेरे पास बन के आ गया। अब आपने क्या करना है, यहाँ से इसको आप सेव कर सकते हैं, वर्ड फॉर्मेट में कर लें, पीडीएफ में कर लें, जिसका आपको कहा गया है उस वेबसाइट पे उस फॉर्मेट में आप यहाँ से इसको कॉपी कर लें। आर्टिकल मेरा रेडी हो गया, बिल्कुल ओके हो गया है जी। अब आपने क्या करना है, अब आपने अगेन जाना है उसी प्लेटफॉर्म पे जो प्लेटफॉर्म मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये तीन लाइनें आपको यहाँ से नजर आ रही होंगी, इन पे आपने क्लिक करना है। इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक बटन है जी, जर्नलिस्ट वर्क विद अस, इस पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये नई विंडो आपके पास ओपन होकर आएगी। आपने थोड़ा जाना है नीचे, यहाँ पे देखें जी, ये इन्होंने सारा तरीकाकार लिखा हुआ है, हाउ टू पिच अस, यानी जो है आपने हमसे राब्ता कैसे करना है, आर्टिकल कैसे जो है अपलोड करना है, ठीक है। कहते हैं सेंड अ ब्रीफ ईमेल, आपने इनको लिखना है 200 से 400 वर्ड्स का। ये इनका मेल एड्रेस है, यहाँ से आपने मेल एड्रेस को कर लेना है कॉपी। ये मैंने कॉपी किया, कॉपी करके आपने आना है अपने जीमेल पे, ठीक है। यहाँ पे एक बटन आपको नजर आएगा कंपोज, इस पे आपने क्लिक करना है। ये टू वाले कॉलम में आपने वो वाला मेल एड्रेस पेस्ट कर देना है। उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में आपने अपने आर्टिकल का यहाँ पे टाइटल लिख देना है। वो कहाँ से मिलेगा, जहाँ पे आपने आर्टिकल अपना रखा था वर्ड फाइल में या पीडीएफ फाइल में। ये देखें ये टॉपिक है, यहाँ से करें इसको, जो ऊपर टाइटल है इसका, यहाँ से इसको कॉपी करें। कॉपी करने के बाद अगेन आप उसी अपने मेल एड्रेस पे आ जाएं, सब्जेक्ट में यहाँ पे आके पेस्ट कर दें, ठीक है। ये हो गया जी मेल एड्रेस हमने उनका लिख दिया। उसके बाद अपना टाइटल यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे आपने थोड़ा सा जो है इनको मेल बना के लिख देनी है ताकि एक जो है प्रोफेशनल सा लगे। वो कैसे लिखनी है अभी मैं आपको बता देता हूँ। तो इस तरह का फॉर्मेट आपने बना देना है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं सेम यही वर्डिंग लिख दें या अपनी मर्जी की कोई भी वर्डिंग लिख सकते हैं। लास्ट पे आपने यहाँ पे बेस्ट रिगार्ड्स, उसके नीचे आपने अपना नाम लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे एक बटन बना हुआ है अटैच फाइल, आपने लिखना है और अपना आर्टिकल यहाँ पे अटैच कर देना है, ठीक है। ये आर्टिकल था मेरा लिखा हुआ, यहाँ से मैं इसको अटैच कर देता हूँ। यहाँ पे देखें आप लोग ये अटैच हो रहा है यहाँ से, ठीक है। उसके बाद आपको एक नीचे बटन नजर आ रहा होगा सेंड का, ठीक है। सिंपल आपने इस पे क्लिक कर देना है। ये देखें आपके सामने ये सेंड हो चुका है, मैसेज सेंड, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं आई है। बाद में आप लोग इससे परेशान ना हो कि हमें जो है मैसेज सेंड नहीं हो रहा, ये मसला आ रहा है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं ये लाइव मैं आपको दिखा रहा हूँ, कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं आई। ये देखें सेंट मैसेज में जाके मैं व्यू भी आपको करवा देता हूँ। ये देखें मेरी तरफ से ये मैसेज इनको जा चुका है, ये मेरा आर्टिकल यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको कोई फिर भी कोई प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारी वर्किंग की समझ आ गई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक दुआ में याद रखिए। Thanks for watching.